नमस्कार, मैं हूँ Suresh Chavhanke और आप देख रहे हैं लगातार लगातार सुदर्शन पर Owaisi का नंगा नाच। और Owaisi के इस नंगा नाच पर क्या-क्या हो सकता है देश का नुकसान, क्या हो सकता है इसका परिणाम और क्या होना चाहिए इसके उपाय, इसको लेकर हम तब तक रोज आपके सामने आएंगे ऐसा हमने वादा किया है जब तक चुनाव आयोग, Bharat सरकार, स्थानीय प्रशासन इस कुत्ते का भौंकना बंद नहीं करती, और तब तक हम आपके सामने इसके भाषण दिखाएंगे, इसके ऊपर देश के समाज के जागरूक नागरिकों की प्रतिक्रिया दिखाएंगे और उस प्रतिक्रिया में हम अब तक, अब तक दिखाकर आए हैं पत्रकार और आज हमारे साथ जुड़े रहेंगे कवि, वकील आप देख चुके हैं। हम आपके सामने शहीद जवानों के परिवार लाएंगे जिन परिवारों ने इस देश के रक्षा के लिए अपने लालों को खोया है। ऐसे व्यक्ति को देश में जहर उगलता देखकर उस परिवार को क्या दुख होता है वो भी बताएंगे। हम उस हैदराबाद से भी हमारी लाइव टीम मुंबई से हैदराबाद पहुंच रही है, हैदराबाद के लोगों का क्या कहना है वो भी बताएगी। और रोज हम आपके सामने इस विषय को तब तक लेकर आते रहेंगे जब तक इसके ऊपर कार्रवाई नहीं होती, क्योंकि ये जितने ज्यादा दिन छोड़िए, घंटे छोड़िए, मिनट छोड़िए, सेकंड बाहर रहेगा, ये देश का नुकसान करेगा और उस नुकसान को रोकना है तो इसको अंदर होना जरूरी है। और इसलिए ये कार्यक्रम हम आपके सामने लाए हैं। जैसा कि आप आज देख रहे हैं, इसके वार Bharat माता पर, गौ माता पर, धर्म पर, सहिष्णु समाज पर, एकता पर और भाईचारे पर जारी है। इस, इन वारों पर कवियों के तीर आज ये कार्यक्रम का नाम है। हालांकि कवि हमारे साथ ऐसे हैं जो तीर के बजाय प्रहार करेंगे और उस प्रहार से इसको हम इसके विचारों को नेस्तनाबूद करेंगे। हमारे साथ चार कवि जुड़े रहेंगे, उनके पास जाने के पहले जरा डिटेल में इस एंगल से मुद्दे को देखते हैं।
देशद्रोही और देश का गद्दार Owaisi का नया खुलासा। सूत्रों के हवाले से खबर है कि पाकिस्तान Owaisi की पार्टी के लिए फंडिंग करता है। जी हां, पाक सीमा पार से Bharat में आतंकी भेज रहा है। तो वहीं Owaisi जैसे देश के गद्दार देश में ही रहकर देश की बर्बादी का साजिश रच रहा है। जिहाद के नाम पर Bharat के मुस्लिमों को भड़का रहा है। इतना ही नहीं, देशद्रोही और गद्दार Owaisi के तार पाकिस्तान से भी जुड़े हैं। सूत्रों की माने तो देश में जिहाद और आतंकवाद को बढ़ावा देने के लिए पाक Owaisi की पार्टी एमआईएम के लिए फंडिंग करता है।
अगर हम इसके इतिहास को देखें तो पाएँगे कि 1928 में उस समय के हैदराबाद के नवाब महमूद नवाज खान ने इसकी स्थापना की थी और यह पार्टी 1948 तक हैदराबाद राज्य के Bharat में विलय के खिलाफ थी। वह इसका विलय पाकिस्तान में चाहता था या स्वतंत्र राष्ट्र के तौर पर रहना चाहता था, लेकिन Bharat सरकार के तत्कालीन गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल के चलते इसके इरादे कामयाब नहीं हो सके और हैदराबाद का विलय भारतीय सेना ने Bharat में करा लिया। उसके बाद नवाब को पाकिस्तान भागना पड़ा और Bharat सरकार ने इस पार्टी पर प्रतिबंध लगा दिया। आजादी के बाद से उन्नीस सौ सत्तावन तक इस पार्टी पर प्रतिबंध लगा रहा। उसके बाद Owaisi के दादा ने इस पार्टी की दोबारा शुरुआत की। अब Owaisi बंधु इसका नेतृत्व कर रहे हैं। क्या हैदराबाद के नवाब महमूद नवाज की तरह Owaisi बंधुओं को भी देश की जनता पाकिस्तान जाने के लिए मजबूर नहीं कर सकती? Owaisi जैसे गद्दार को Bharat में रहने का कोई हक नहीं है। ये पाकिस्तान परस्त है और इसे पाकिस्तान में ही होना चाहिए। Bureau report, SudarshanNews.
मुद्दे का तो आप लगातार इसके भाषणों को देख रहे हैं, हम लगातार इसके भाषणों के साथ इसने तोड़े हुए कानून को दिखा रहे, चुनाव आयोग के नंबर दिखा रहे और उन नंबरों पर आपको फोन करने के लिए भी कह रहे हैं। हमारे साथ चार कवि जुड़े हुए हैं, मनवीर मथुर जुड़े हुए हैं। मनवीर जी, आप मन के वीर हैं और ये तो दुष्ट मन का वीर है, इसको तो वीर भी नहीं कहना चाहिए, क्या कहना चाहिए शायद आप ज़्यादा अच्छी तरीके से बता पाएंगे। सत्येंद्र जी, सत्य पर विजय आपकी होगी या असत्य वाले की होगी, आपको तय करना है। ये आप आज बताएंगे कि असत्य की विजय काव्य की प्रतिभा से कैसे रोकी जा सकती है और सत्य की कैसे हो सकती है। संदीप हमारे साथ जुड़े, संदीप वशिष्ठ और अमित शर्मा भी हमारे साथ जुड़े हैं, दो युवा कवि। साथ में हैदराबाद से गीता राम हमारे साथ जुड़े रहेंगे लाइव में, हम उनके पास भी चाहेंगे, उनकी कविता भी सुनेंगे। साथ साथ में हम आपको एक इसका वो वक्तृत्व, वो वाक्य जो इस देश में दोबारा लाखों लोगों का ही नहीं बल्कि उसके जात के छोड़ के, धर्म के छोड़ के बाकी सारे लोगों को नेस्त नाबूद और सबसे बड़ा तबाही करने का वक्तव्य है, इसको सुनाते हैं।
है मेरे सामने ये माइक है, कल को ये माइक नहीं कुछ और थमा लूं तो हिंदुस्तान की हजार बरस की तारीख में दुनिया ने उतना खून खराबा ना देखा होगा जो खून खराबा इस मुल्क में हो जाएगा।
तो मैं मनवीर जी के पास चलूँगा। मनवीर जी, क्या कहेंगे, उस खून खराबे में आपका भी गला घोटने का इसका इरादा है?
ये तो प्रारंभ से होता रहा है कि जो दुष्ट शक्तियाँ हैं, जो नकारात्मक लोग हैं, वो नकारात्मक भाषा का इस्तेमाल करते रहे हैं।
हम्म।
लेकिन हिंदी कविता में हमारे एक बड़े कवि हैं, शायर हैं, उदय प्रताप जी, उनका एक मतला मुझे याद आता है कि चाहे जो हो धर्म तुम्हारा, चाहे जो वादी हो, नहीं जी रहे अगर देश के लिए तो अपराधी हो।
हम्म।
और ये समझ जनता को भी समझना चाहिए और उन तमाम बदतमीज लोगों को भी समझना चाहिए जिनकी भाषा पैंसठ वर्षों में या उससे पहले से अभद्र होती रही है, जो देश को बांटने का काम करते रहे हैं। बहुत सारे शायरों की बहुत सारी भाषाएँ हैं। एक शायर ने कहा है कि अगर हाथों से उम्मीदों का शीशा छूट जाता है तो ख्वाबों से ही पल भर में भी पीछा छूट जाता है। अगर हम लोग थोड़ी देर लड़ना भूल जाते हैं, सियासी सूरमाओं का पसीना छूट जाता है।
हम्म।
क्या बात है वाह।
और ये भाषा में दिखता भी है।
हम्म।
उसको ये लगता है कि जो अधिकार हमें मिलना चाहिए था अब तक नहीं मिला। हालाँकि उन्हें यह एहसास नहीं होता कि Bharat की भूमि पर अगर आप पैदा हुए हैं तो इसके प्रति आपके उत्तरदायित्व भी हैं।
हम्म।
मैं कुछ मुक्तक जरूर पढ़ना चाहता हूँ कि चला बनने खुदा का आदमी का भी नहीं होगा,
हम्म।
वाह भैया वाह।
चला बनने खुदा का आदमी का भी नहीं होगा, बने दिन का समर्थक रोशनी का भी नहीं होगा। ये फकत मैं ही नहीं सारा जमाना खूब कहता है, नहीं जो देश का अपने किसी का भी नहीं होगा,
बिल्कुल, वाह,
क्या बात है बहुत बढ़िया।
नहीं जो देश का अपने किसी का भी नहीं होगा। और मैं हमेशा कहता रहा हूँ, व्यक्ति से लड़ सकते हैं, किसी के धर्म से लड़ने की कोशिश ना करें, किसी की आस्थाओं से खिलवाड़ करने की कोशिश ना करें, क्योंकि यह भी है कि अमन गर चाहते हो आप तिल का ताड़ मत करना, अमन गर चाहते हो आप तिल का ताड़ मत करना, लड़ो तो सामने से जंग लेकर आड़ मत करना, लड़ो तो सामने से जंग लेकर आड़ मत करना।
हम्म,
कोई घर जिद पे आया वंश तक विध्वंस कर देगा, कोई घर जिद पे आया वंश तक विध्वंस कर देगा। किसी की आस्थाओं से कभी खिलवाड़ मत करना,
क्या बात है बहुत सुंदर वाह।
वाह,
किसी की आस्थाओं से कभी खिलवाड़ मत करना।
उससे कभी खेलो
और मैं व्यक्तिगत रूप से Owaisi से यही कहना चाहता हूँ कि तुम Bharat माँ के बेटे हो, यह एहसास करो। दूसरों के इशारों पर नाचने वाला आदमी व्यक्ति कभी भी भला नहीं हो सकता। और ये कहते मैं कहता हूँ कि मैंने भी बहुत सारे वीडियोस देखे हुए हैं कि सुनी भड़काऊ भाषण की बड़ी तादाद Owaisi, सुनी भड़काऊ भाषण की बड़ी
हम्म,
बड़ी तादाद।
तादाद Owaisi, तू बनना चाहता क्या देश में जल्लाद Owaisi.
हम्म।
मिटे कितने ही Bharat के लिए Isalam के बेटे, कम से कम उनके बलिदानों को तो याद करो। मिटे कितने ही Bharat पर बाहर, मिटे कितने ही Bharat के लिए Isalam के बेटे, तू अपने बाप की लगता नहीं औलाद Owaisi, तू अपने बाप की लगता नहीं औलाद Owaisi.
हाय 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 वाह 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 बहुत बढ़िया।
तो मैं यही कहना चाहता हूँ कि अब भी समय है, अगर सुधर जाए तो ज्यादा बेहतर है।
और ये जो भाषा बार बार इस्तेमाल करता है कि सेना हटा ले, पुलिस हटा ले, हमारे एक शायर का कहना है कि मिलाकर दिल दिलों के बीच खाई डाल देते हो।
हम्म।
पिछली बार जब पुलिस ने पकड़ लिया था तो किस तरह रोया ही आप सबने देखा।
बिल्कुल बिल्कुल।
मिलाकर दिल दिलों के बीच खाई डाल देते हो, सुलह के दूध में अक्सर खटाई डाल देते हो, अचानक तान देते हो मुखालिस बैर की तोपें, मगर हथियार जल्दी मेरे भाई डाल देते हो,
हम्म हम्म।
बिल्कुल।
वाह भैया वाह
मगर हथियार जल्दी मेरे भाई डाल देते हो।
यह है ही, ये डरपोक है। हाँ।
वाह।
जी भाई
बिल्कुल। तो आपने मनवीर जी की बात सुनी, Owaisi के लिए खड़े शब्दों में अपनी बात और प्रहार, जैसे मैंने कहा था कि प्रहार होगा, ये प्रहार यहाँ पर किया है। हमारे साथ संदीप वशिष्ठ जुड़े हैं। संदीप जी, मैं आपके पास भी आऊँगा, लेकिन हमारे साथ अगर गीताराम जी हैदराबाद से जुड़ चुके हैं तो हम उनके पास भी चलेंगे। क्या गीताराम जी गीताराम जी के पास थोड़ी देर में चलते हैं हैदराबाद, उनका क्या कहना है? इसके साथ साथ हमारे साथ इतनी सारी वीडियो फुटेज है, मैं कवियों को बताना चाहूँगा कि हमने इसके जो भाषण निकाले हैं, अगर हम लगातार एक साल भर एक एक मुद्दा दो दो तीन चार वीडियो इसको चलाते रहे तो भी चल सकता है। इतना जहर इसने उगाला हुआ है। हम सारा जहर नहीं दिखाना चाहते, लेकिन हम इतना जहर दिखाना चाहते हैं कि जिससे सच्चाई लोगों के सामने आए, जिससे इसके इरादे लोगों के सामने आ जाए, जिसके इसके औकात लोगों के सामने आ जाए और इसको क्या सजा देनी है ये लोग तय कर सके। इसके लिए हमने ये मुद्दे लाए। संदीप जी के पास चलते, उसके बाद इसके कुछ और भी भाषण आपको सुनाएँगे। संदीप।
आदरणीय सुरेश जी, मेरा मानना है कि हिंदुस्तान की धरती वो धरती है कि इस पर अगर कोई पैदा हो जाए तो वास्तव में वो संत और किसी उसमें श्रेणी में आ जाता है। कहीं पर हम सावरकर बंधुओं की बात करते हैं जिनकी वजह से इस देश को आज़ादी मिली, लेकिन आज ये Owaisi बंधु कहाँ से आ गई? मैं आपको निश्चित तौर से बता देता हूँ कि दो तरह का आतंकवाद होता है, एक प्रत्यक्ष आतंकवाद और एक अप्रत्यक्ष आतंकवाद। प्रत्यक्ष आतंकवाद वो होता है कि जो हमें दिखाई देता है, जहाँ पर हथगोले चलते हैं, जहाँ पर भोली जनता मारी जाती है, जहाँ पर सीमाओं पर गोलियाँ चलती हैं, जहाँ पर खिलवाड़ होती है देश के साथ, और दूसरे हमारे आतंकवादियों को ये लोग अगर वहाँ से निकालते हैं अपने देश के लिए तो वो होता है प्रत्यक्ष आतंकवाद। लेकिन अप्रत्यक्ष आतंकवाद होता है कि तुम किसी देश की संस्कृति पर प्रहार कर दो, Owaisi जैसे लोगों को भरण पोषण करके उन्हें पार्टी के लिए फंडिंग कर दो, तो वो दूसरे देश के आतंकवाद का एक हिस्सा है। और इस आतंकवादी, जब कभी आतंकवादी ऐसा कहेगा अपने देश में कि गाय का मांस मुझे अच्छा लगता है, मैं आपको प्रण देता हूँ कि जो व्यक्ति ये कहे कि गाय का मांस मुझे अच्छा लगता है, चाहे मैं शुद्ध शाकाहारी हूँ, हमें संस्कारों में यह सिखाया गया हो कि अगर चींटी मर जाए तो हम उसके लिए भी चुप हो जाते थे बचपन में रोते हुए, लेकिन अगर ऐसे व्यक्ति का मांस हमें अच्छा लगेगा, अगर हम उसका भरण पोषण कर लेंगे, वो कहीं पर महाभारत में दिखाया था कि शाकाहारी होते हुए भी भीम ने अगर दुशासन की छाती का लहू पी लिया था तो मैं आपको बता दूँ कि अगर Owaisi की लहू अगर गौ माता के लिए इसने ऐसा बोला है, अगर मेरे हाथ कहीं आ गया तो मैं इसकी छाती फाड़ कर इसका लहू पी सकता हूँ। मैं Owaisi को आज कहता हूँ कि चमन की बात करते हो, अमन की बात कर लो तुम, और किसी बिछड़े मुसाफिर से मिलन की बात कर लो तुम, और जमी पर आज बैठे हैं दिखा देंगे तुम्हें एक दिन, हम ही से है वतन जिंदा, वतन की बात कर लो तुम।
वाह।
गाय हमारी आस्थाओं का प्रतीक है, गौ माता पर हमारा देश में इतना बड़ा आंदोलन है जिसमें आपका पूरा सहयोग मिला है। और मैं बता देता हूँ कि यहाँ गाय की महिमा को, कि यहाँ गाय की महिमा को घर की माटी बतलाएगी, और जिसको हम हैं भूल चुके वो परिपाटी बतलाएगी, और तुम बस सपनों की उंगली पकड़े चलते रहते हो, अरे किसने माँ का दूध पिया हल्दी घाटी बतलाएगी, किसने माँ का दूध पिया हल्दी घाटी बतलाएगी। मुझे आ रहा है, मुझे संस्कारों में यह सिखाया गया है कि मैं मुस्लिम का विरोधी नहीं हूं, लेकिन मैं जो अगर देश में आतंकवादी की तरह मुस्लिम हो तो हम उसके कट्टर विरोधी हैं। कहीं मेरे पिताजी ने मुझे संस्कार में यही घुट्टी दी है कि चाहे गीता का उपदेशक, चाहे वो कुरानी हो, मैं तो उसको पूजूंगा जो सच्चा हिंदुस्तानी होगा।
हम्म।
आदरणीय मनीषी जी ने कहीं लिखा है कि साधु संतों के हित में हिंसा भले अधूरी है, किंतु दुष्ट की खातिर हिंसा बहुत जरूरी है।
बिल्कुल।
अगर हमें हिंसा भी करनी पड़ेगी सुरेश जी, तो ऐसे गद्दारों को हम देश से बाहर निकाल देंगे, चाहे ये पाकिस्तान जाएं, चाहे बांग्लादेश जाएं, चाहे अपने आकाओं के पास अफगानिस्तान जाएं। जिस देश में अगर यहाँ पर बच्चा बच्चा खड़ा हो गया, पूरे विश्व में अगर आज यह हुआ कि आतंकवाद क्या है, आतंकवादियों की आज ये हिम्मत नहीं है कि कहीं हथगोले फेंक दें, क्योंकि आज दिल्ली की शासन पे कोई गूंगी बहरी सरकार नहीं है, आज एक शेर है। और जब शेर आ गया तो इन्होंने एक ऐसा मुद्दा छेड़ा लव जिहाद का। मैं उस पर इसलिए जाना चाहता हूं कि लव जिहाद भी एक अप्रत्यक्ष अगर देखा जाए तो आतंकवाद का एक रूप है।
युद्ध है। बिल्कुल।
उसमें मेरी एक ताजा रचना अभी कई अखबारों में प्रकाशित हुई है कि बांध कलावा घूम रहे जो आज यहाँ की सड़कों पर, Hindu बेटी विश्वास करो ना तुम उन आतंकी लड़कों पर। और छदम भेष में सन्यासी हर युग ने ही रावण पाया, और ये गजनी की संतान है रहम दिखाना कब आया। और ये गौरी के वंशज हैं कैसे तुझे खिलाएंगे, और इनका कोई कहाँ हुआ ये तुझको खा जाएंगे। कटवा कर ये लंबी दाढ़ी चंदन का तिलक लगाते हैं, भोली सी Hindu बेटी को बहलाते फुसलाते हैं। ये एक साजिश का हिस्सा है Hindu अस्तित्व मिटाने को, मारीच आज फिर हिरण बने हैं भोली तुम्हें फंसाने को।
वाह।
कि मारीच आज फिर हिरण बने हैं भोली तुम्हें फंसाने को, और तुम चाहे विष पी लेना नहीं वरण इनका करना। और जौहर ने सिखलाया हमको, कि जौहर ने सिखलाया हमको इज्जत की खातिर मरना। और प्रेम नहीं खूनी पंजा है मनवीर भाई, कि प्रेम नहीं खूनी पंजा है, तुम इनकी पहचान करो, मिले कोई भी जब ऐसा गीता गैया गुणगान करो। और पूछो क्या है नाम तुम्हारा और पिता दादा का नाम, और क्या है तुम्हारी आय का साधन, करते हो तुम कहां पर काम। बोलो एक बार क्या मैं सभी घर वालों से मिल सकती हूं, छूकर पैर बुजुर्गों के क्या छूकर पैर बुजुर्गों के क्या राम राम कह सकती हूँ? बस इतना करने से ही सच्चाई सम्मुख आएगी। Owaisi की अम्मी कैसे श्री राम कह पाएगी? Owaisi की अम्मी कैसे श्री राम कह पाएगी?
बिल्कुल। और मैं कैमरामैन को कहना चाहूँगा कि हमारे संदीप जी के टी शर्ट पर जो स्टिकर लगा हुआ है, ये देखिए, बैठे रहिए आप, बैठे रहिए, ये स्टिकर दिखाइए क्योंकि कैसे गौ भक्त है, अपने सीने पर ये सात नवंबर के कार्यक्रम का स्टिकर लगाए घूम रहे हैं। ऐसे कवि है और एक तरफ ऐसे लोग हैं जो गौ माता को खाने की बात करते हैं। उस वीडियो को भी मैं दिखाना चाहूँगा जिसमें गौ माता की बात, गौ माता के प्रति वो क्या अपशब्दों का उपयोग करता है, गौ माता के लिए क्या-क्या कहता है, हम सुन नहीं सकते, लेकिन हिंदुस्तान को सुनाना जरूरी है क्योंकि उसके गौ माता के बारे में यह क्या गंदे शब्द बोलता है ये पता चले। इसलिए मैं कहूँगा कि उस वीडियो को दिखाए जिस वीडियो में गौ माता के खिलाफ बोलता है।
गौड़ के जानवरों को पकड़ लिया, जब्त कर लिया कि ये गाय को नहीं ला सकते। मुसलमानों दो साल तक मत खाए ना अगर हम, तो खुद ये लोग लाके हमारे दरवाजे पे बोलेंगे कि काट लो खा लो। काश के वो भी खा के देखें कि कितने मजेदार हैं ये। बदनसीब है, नहीं खा रही, हम क्या करेंगे, हम तो खाते आए हैं, बड़ा मजा आता है, और मजे में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं भाई।
लेकिन तुम्हारे इस मजे की सजा हिंदुस्तान और हिंदुस्तान का कानून और हिंदुस्तानी तुमको देकर रहेगा। और इसलिए सुदर्शन ने इस अभियान को चलाया है। बहुत मजे लिए, अब जरा सजा भी लेने के लिए तैयार हो। संदीप, इस कविता को ये जो आपने इसके अपशब्द देखे, जो इसकी गाली गलौज देखी, जो इसके संस्कार देखे, जो इसके प्रवृत्ति देखी, जो इसकी खानदानी वृत्ति देखी, इसके बाद आप कवि के तौर पर, एक गौभक्त कवि के तौर पर क्या कहेंगे?
मैं सुरेश जी ये कहूँगा कि Bharat की माटी का कण कण कथा गाय की गाता है, कि Bharat की माटी का कण कण कथा गाय की गाता है, इसीलिए तो गाय यहाँ पर सकल विश्व की माता है। ये हमारी माता नहीं, इन्हें मालूम नहीं है। कुरान में भी लिखा हुआ है कि गाय गाय एक आदरणीय जीव है और किसी धर्म विशेष की माता है। अगर इस पे कोई प्रहार करेगा तो वो मुसलमान नहीं हो सकता। ये मुसलमान नहीं, ये आतंकवाद के दूसरे रूप है कि Bharat की माटी का कण कण कथा गाय की गाता है और इसीलिए तो गाय यहाँ पर सकल विश्व की माता है और इसके कि सकल विश्व की माता है और इसको अपमानित करके हम नहीं विश्व गुरु बन सकते हैं, जिसके लिए स्वयं यहाँ पर ग्वाला बना विधाता है, जिसके लिए स्वयं यहाँ पर ग्वाला बना विधाता है। मुझे याद आ रही है एक रचना कि जिसमें मैंने ये बात कही थी कि गौ माता पे क्या है, गौ माता क्या है, कि गौ माता कोई ऐसा नहीं है कि एक जीव है, गौ माता हमारी आस्थाओं का प्रतीक है। और गौ माता एक ऐसा जीव है कि जिसे हम माता का रूप देते हैं। अगर उसके लिए किसी व्यक्ति विशेष ने, चाहे वो Owaisi हो या कोई भी हो, उसे हम नहीं छोड़ेंगे। आज पूरे देश को जगना पड़ेगा कि गौ माता के लिए चाहे हमें मैराथन करना पड़े, आपके सहारे से हमें दुनिया भर में पूरे प्रचार प्रसार करने के लिए पूरा वो मिला हुआ है कि जो अपनी माता को नहीं पहचान पाते उन लोगों के लिए मैं कहता हूं कि जिनसे है अस्तित्व हमारा, कि जिनसे है अस्तित्व हमारा उनकी ओर निहारो तो, यहाँ जिनसे है अस्तित्व हमारा उनकी ओर निहारो तो, और छोड़ गए जो वैभव सारा उनकी ओर निहारो तो, यहाँ गाय और ग्वाले दोनों फंसे हुए मझधारों में ढूंढ रहे हैं यहाँ किनारा उनकी ओर निहारो तो।
वाह।
कि धर हाथों पर हाथ यहाँ रोने से काम नहीं चलता, झंझा बातों से डरकर सोने से काम नहीं चलता, माँ कितने घावों को लेकर देखो हमें निहार रही, केवल अपने घावों को धोने से काम नहीं चलता।
वाह।
और हम कितने वैभवशाली हैं, आज सुरेश जी वैभवशाली है तो इन्होंने पूरी तरह गौ माता की सेवा कर रहे हैं, देश की सेवा कर रहे हैं, और ये जो आतंकवादी हमारे देश में घूम रहे हैं इन लोगों के लिए इन्होंने पूरा बीड़ा उठा लिया। तो मैं Sudarshan न्यूज़ चैनल के माध्यम से कहता हूं कि <clears throat> हम कितने वैभवशाली हैं ये कौन हमें बतलाएगा, और हम कितने हैं देशभक्त ये कौन हमें दिखलाएगा।
वाह।
जिस दिन हम आराध्य मानकर यहाँ गाय को पूजेंगे उस दिन ये धरती झूमेगी अंबर गीत सुनाएगा, उस दिन ये धरती झूमेगी अंबर गीत सुनाएगा। कहता हूं कि जिनको केवल आसमान के सपने आया करते हैं, कवियों में भी ऐसे हैं मनवीर भाई कि जिनको आसमान के सपने आते हैं, जिन्हें सपने नीचे के नहीं आते, कि धरातल पे कैसे काम होता है, कि जिनको केवल आसमान के सपने आया करते हैं, जो दरबारी बनकर अपने गीत सुनाया करते हैं, वो फिर कैसे यहां गाय का कर चुकाने आएंगे, जो गैया के दर्शन तक से भी कतराया करते हैं।
जी। वाह।
और जो अपने साधु संतों का, मैं Owaisi को बोल देता हूं कि जो अपने साधु संतों का मान नहीं कर पाता है, वंदे मातरम कहने पर जो उदासीन हो जाता है, उससे बड़ा अधर्मी जग में और कौन हो पाएगा, जो ये भी ना कह पाए कि गाय हमारी माता है, जो ये भी ना कह पाए कि गाय हमारी माता है, जो ये भी ना कह।
ये तो उस माता को खाने की बात करता है और कितने अपशब्दों के साथ उसकी बेइज्जती करता है, लेकिन हिंदुस्तान फिर भी चुप है, फिर भी देश के राजनेता बोल नहीं रहे, फिर भी मीडिया चुप है, फिर भी समाज सेवी क्यों चुप है, फिर भी सामाजिक संगठन क्यों चुप है, पता नहीं। लगातार छह दिन से आपके सामने ये कंटेंट हम लेकर आए हैं, इसके भाषण, इसके विषैले बाण, इसके इस देश के प्रति युद्ध करने की मंशा ये बार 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 जाहिर कर चुका है और फिर भी हम शांत है। इसका भाई भी कम नहीं है, असदुद्दीन Owaisi मीडिया के बारे में भी बोलता है। वो जो मीडिया जो इसके डर से चुप है, वो मीडिया जो इसको इसके खिलाफ बोलने को कम्युनल मानकर चुप बैठा हुआ है, उस मीडिया के बारे में इसका भाई असदुद्दीन Owaisi क्या कहता है ये भी देखते हैं।
पर जो आ रहा है कि BJP को 220, 230, ये तमाम के तमाम ओपिनियन पोल करने वाले ये मोदी के चमचे हैं, ये मोदी के गुलाम हैं, ये मोदी के पैसे खाने वाले हैं, इनको हराम खा खा के मोटे हो चुके हैं। याद रखिए टीवियों पर जो आ रहा है कि BJP को 220, 230, ये तमाम के तमाम ओपिनियन पोल करने वाले ये मोदी के चमचे हैं, ये मोदी के गुलाम हैं, ये मोदी के पैसे खाने वाले हैं, इनको हराम खा खा के मोटे हो चुके हैं।
जो मीडिया वाले इसके खिलाफ नहीं बोल रहे और देख लेना आपके खिलाफ ये क्या क्या बोलता है, इसके लिए चुप बैठोगे तो ये आपके बारे में चुप बैठेगा, ऐसा नहीं है। ऐसे लोगों के सामने आने वाला हर व्यक्ति उसका दुश्मन होता है, क्योंकि मानवता के दुश्मन है। इसने जब बंदूक लेकर सबको मारने की बात की तो Bharat के मीडिया वाले भी उसमें हैं, अब कवि लोग भी उसमें हैं, ध्यान रखना। और इस देश का अपने आप को सज्जन कहने वाला जो निष्क्रिय है वो भी इसमें है। मैं आ, अमित के पास जाऊंगा। अमित, एक युवा कवि के नाते इसकी जो शैतानी चल रही है इस पर क्या कहेंगे?
सबसे पहले बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं सुरेश भाई साहब आपको, क्योंकि आपने एक ऐसा बीड़ा उठाया है जिस बीड़े को इस हिंदुस्तान में तो क्या मीडिया भी नहीं उठा रहा है, जिसका उत्तरदायित्व बनता है इस लोगों के खिलाफ बोलने का, वो मीडिया भी आज चुप है। मैं आपको बहुत बहुत बधाई देता हूं, शुभकामनाएं देता हूं। और जहां पर गौमाता की बात होती है, इस व्यक्ति ने कहा था, अभी मैंने वीडियो देखी थी, आपने दिखाई थी, कि जो व्यक्ति गौमाता को खाने की बात करता है, मैं बस चार पंक्तियां कहता हूं। आदरणीय दादा सुरेश फक्कड़ ने कहीं लिखा है कि पूजा पाठ भाषा धर्म जाप का नहीं, पूजा पाठ भाषा धर्म जाप का नहीं, वो शख्स हो सकता है कभी आपका नहीं। और ये बात कह रहा हूं मैं होशो हवास में, जो गाय का नहीं है अपने बाप का नहीं।
वाह
ये बात कह रहा हूं मैं होशो हवास में, जो गाय का नहीं है वो अपने बाप का नहीं।
वाह वाह वाह, बहुत सुंदर,
और एक मतले की शुरुआत की थी एक मेरे भाई मनवीर मधुर जी ने, एक उदय प्रताप जी का मतलब मुझे भी याद आता है, उन्होंने लिखा था कि ना तेरा है ना मेरा है, ना तेरा है ना मेरा है, ये हिंदुस्तान सबका है, नहीं समझे अगर ये बात तो नुकसान सबका है।
वाह,
मैं आपको बता देना चाहता हूं, और एक वीडियो में असदुद्दीन Owaisi कह रहा था कि हम मिटने के लिए नहीं आए। मैं आपको बता देता हूं कि जो व्यक्ति पैदा होता है, जो देश पैदा होता है, जो धर्म पैदा होता है, उसका अंत निश्चित है।
हम्म,
Hindu और हिंदुस्तान की कोई जन्मतिथि नहीं है। जब से ये सूरज है, जब से चंद्रमा है, जब से हिमालय से गंगा प्रवाहित होती है, तब से हमारा हिंदुस्तान है, तब से Hindu है। और मरता वो है जो पैदा होता है। हम अजन्मे हैं, असदुद्दीन Owaisi, हमारा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता।
क्या बात है,
मैं आपको बता देना चाहता हूं, हमारे एक भाई हैं वेदनागर गौ माता में बहुत अच्छा काम किए हैं।
खुद उन्होंने मुझसे कहा था कि अमित इस वाली कविता को आप जरूर सुनाना। मैंने उनसे कहा था कि सबसे पहले देश मांगता गौ माता को बचाना है। मैं मोदी जी से मांग रखता हूं कि सबसे पहले देश मांगता गौ माता को बचाना है, जिसके गोबर मूत्र में बसता आयुर्वेदिक खजाना है। जब तक गाय कटेगी बिल्कुल भी विकास नहीं होगा, गांधी बुद्ध के देश में खूनी खेल बर्दाश्त नहीं होगा। हो रहा है बड़ी? सबसे पहले देश मांगता गौ माता को बचाना है, जिसके गोबर मूत्र में बसता आयुर्वेदिक खजाना है। जब तक गाय कटेगी बिल्कुल भी विकास नहीं होगा, गांधी बुद्ध के देश में खूनी खेल बर्दाश्त नहीं होगा। सबसे पहले देश मांगता गौ माता को बचाना है, जिसके गोबर मूत्र में बसता आयुर्वेदिक खजाना है। जब तक गाय कटेगी बिल्कुल भी विकास नहीं होगा, गांधी बुद्ध के देश में खूनी खेल बर्दाश्त नहीं होगा। गाय की गर्दन को जब कत्लखानों में मरोड़ा जाता है, तैंतीस कोटि देवों वाला मंदिर तोड़ा जाता है, हिंद के पुत्रों द्वारा बोटी नोच डाली जाएंगी, जहां बने हैं कत्लखाने वहां गाय पाली जाएंगी,
क्या बात क्या बात है, वाह,
वाह
जहां बने हैं कत्लखाने वहां गाय पाली जाएंगी। गौ माता की तरफ अगर अब भी आरा जाएगा, गाय काटने वालों को तड़पाकर मारा जाएगा। सभी देव है जिसके अंदर जिंदा वो देवालय चाहिए, सभी देव है जिसके अंदर जिंदा वो देवालय चाहिए। कैबिनेट के अंदर अब हमको भी गौ मंत्रालय चाहिए,
क्या बात है, वाह,
वाह
कैबिनेट के अंदर अब हमको भी।
चलिए, और इसके साथ हम छोटा सा एक ब्रेक लेते हैं।
बहुत सुंदर,
ब्रेक के बाद दोबारा आएंगे। Owaisi के नंगा नाच का बहुत कुछ अभी देखना है ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारे साथ कवियों के तीर और वार और प्रहार उस Owaisi के बारे में, उस Owaisi के ऊपर, उस प्रवृत्ति के ऊपर, उस प्रकृति के ऊपर, उन संस्कारों के ऊपर जो हिंदुस्तान के खिलाफ युद्ध लड़ने की बात करता है, जो उसके हाथ में बंदूक दे तो सबसे बड़ा, विश्व का सबसे बड़ा नरसंहार करने की बात करता है, जो अपने भाषणों से, जो अपने गंदे शब्दों से देश में खुशहाली और, आ, लोगों में अच्छे संस्कार देने के बजाय जो अपने शब्दों से देश में भेद निर्माण करता है, ऐसे व्यक्ति के बारे में कवि क्या सोचते हैं, हम आपके सामने उनको लेकर आए हैं। हमारे साथ हैदराबाद से भी कवि जुड़ गए गीता राम जी। गीता राम जी, क्या कहेंगे आप? खूब हैदराबाद में हैं, देश तो इनको कभी-कभी सुनता है, आप तो हमेशा सुनते होंगे, क्या कहेंगे?
जी सर, सर्वप्रथम मैं सुदर्शन चैनल के चेयरमैन और सुरेश जी चौहान जी को प्रणाम करता हूं।
हाँ।
और कविता इस प्रकार है।
हम्म।
कैसा ये पागलपन है, कैसी ये लाचारी है, Bharat देश की मूल प्रजा शरणागतों से मारी है। जो Hindu हितों की बात करे सांप्रदायिकता कहलाता है, जो गद्दारों के तलवे चाटे धर्म निरपेक्ष कहलाता है।
मज़हब की कट्टरता प्यारी, Bharat दुश्मन लगता है। दुनिया वाले जिसे ठुकरा दे, वो इस देश में चलता है।
हम्म।
बिन पेंदे के मजलिसी नेता देशद्रोह पन पाता है, जो गद्दारों के तलवे चाटे धर्म निरपेक्ष कहलाता है। मातृभूमि के हत्यारों को क्यों इतना सर चढ़ाते हो? कोई मुस्लिम से भी पूछो, क्यों अपनी संख्या बढ़ाते हो? अल्पसंख्यकों की आड़ में कौन इन्हें हलाता है, जो गद्दारों की तलवे चाटे धर्म निरपेक्ष कहलाता है। मज़हब की कट्टरता प्यारी, राष्ट्र प्रेम क्यों बौना है? इनकी करतूतों से विश्व का दुखी कोना कोना है। राष्ट्र धर्म की बात को लेकर क्यों मुस्लिम जगत बन जाता है? जो धर्म निरपेक्ष की तलवे चाटे धर्म निरपेक्ष कहलाता है। कश्मीर की पीड़ा की कोई गद, कोई गद्दार नहीं समझ सकता है। धर्म निरपेक्ष नपुंसकों से Bharat चमक नहीं सकता है। जो राष्ट्र वेदना के गीतों का सम्मान क्यों नहीं करते हैं? जो धर्म, जो गद्दारों की तलवे चाटे धर्म निरपेक्ष कहलाता है।
चलिए धन्यवाद गीताराम जी। आ, हमने गीताराम जी को लाइव कनेक्शन में लिया, भले ही बैंडविड्थ कम थी लेकिन उनके मन के इरादे बुलंद थे और हैदराबाद से कोई Owaisi के खिलाफ ए भी कहने को तैयार है तो हम उसके लिए कैमरा भेजने को तैयार है, क्योंकि उसके दहशत में कोई बोलने को तैयार नहीं। वहाँ कोई कविता कहता है तो उसके लिए हम अपनी ओबी वैन भेजने को तैयार है। हम Owaisi को भी कहेंगे कि इस कार्यक्रम में लाइव अगर हिम्मत है तो अपने कुतर्कों का तर्कों के साथ जवाब देकर दिखा, हम तेरे से बात करने के लिए तैयार है। लेकिन पिछले चार दिनों से हमने ओबी वैन इसके हर उस पते पर भेजी जहां पर ये मिल सकता है, लेकिन अब तक सामने नहीं आया है। अभी भी टाइम है सुधरने का या देश से माफी मांगने का, उसके बाद सजा को माफ करना है कि नहीं तय करेंगे, लेकिन इसके सिवा तेरे पास कोई विकल्प नहीं है। हमारे साथ सत्येंद्र सत्यार्थी जी है। सत्यार्थ जी,
हमने देखा किस तरह से जहर उगला जा रहा है देश के लिए, हमारी संस्कृति के लिए।
हम्म
और सबसे पहले दो पंक्तियों से मैं शुरू करना चाहूँगा कि Hindu को गाली देकर, Hindu को गाली देकर बना रहा है ठाट, सारी चीजें बांट ली, माँ को तो मत बांट।
हम्म
क्या बात।
हम्म
हमारी Bharat माता है, उसको तो मत बांटो।
बहुत बड़े शताब्दी।
हम्म।
और फिर मैंने कहा उसे कि राजनीति के खेल में चलता चुन चुन दाव, टूटा अपना सब्र तो उखड़ पड़ेंगे पाँव,
हम्म। क्या बात।
हम्म।
टूटा अपना सब्र तो उखड़ पड़ेंगे पाँव। और हम क्या कर रहे हैं, तुम क्या कर रहे हो, उसके बारे में कुछ पंक्तियाँ देखें कि मंदिर संग मजार पर, मंदिर संग मजार पे टेके हमने माथ, जब तुम पीड़ा में रहे हम थे तेरे साथ।
हम्म।
और हम, हमारा और तुम्हारा देखो कहाँ क्या क्या चल रहा है अंतर्द्वंद्व, कि हमने कब रहमान को गाली दी ये बोल, तुम हिंदी देवी देवताओं को गाली दे रहे हो,
हम्म।
हम्म।
क्या हमने कभी ऐसा काम किया?
वो हमें नहीं।
हमने कब रहमान को गाली दी ये बोल, तू ऐसा ही कर रहा बजा बजा के ढोल, और बजा बजा के ढोल दे रहा सबको गाली, कुछ वोटों के चक्कर में गिरता तू नाली। कह सत्येंद्र सुधर जा अब या, कह सत्येंद्र सुधर जा अब ना कर नादानी, और वरना इतनी मार पड़े याद आए नानी, वरना इतनी मार पड़े याद आए नानी।
याद आए।
और फिर मैंने उन लोगों के लिए चार पंक्तियाँ लिखी है जो लोग उसका साथ दे रहे हैं, जो लोग उसका साथ दे रहे हैं, जो उसकी जयकार लगा रहे हैं, उन्हें मैंने चार पंक्तियाँ दी है कि रावण का नाम हमने तो आदर से ना लिया।
वाह।
हम्म।
हमारे समाज में भी रावण और कंस जैसे लोग हुए, हमने कभी आदर से उनका नाम नहीं लिया, कभी साथ नहीं दिया।
रावण का आदर्श। नहीं नहीं नहीं।
कि रावण का नाम हमने तो आदर से ना लिया, उस कंस को जरा सा भी सम्मान ना दिया, फिर क्यों मिले हो एक राष्ट्रद्रोही तत्व से जिसने कभी भी हिंद का सम्मान न किया,
हम्म।
क्या बात है।
जिसने कभी भी हिंद का सम्मान न किया।
वाह।
एक प्रश्न मैंने छोड़ा है उस समाज पर जो समाज इसका साथ दे रहा है।
बहुत सुंदर।
और फिर मैंने राजनीति के नाम लिखा है, भारतीय राजनीति के नाम। आदरणीय चौहान साहब ने कहा जो मूक है और देख रही है सब कुछ हो रहा है ऐसा, तब मैंने चार पंक्तियाँ दी एक छंद के माध्यम से कि जाति पाति धर्म भाषा की दीवार ढाहने को
हम्म।
हम्म।
देश में समान हर नीति होनी चाहिए।
वाह।
जाति पाति धर्म भाषा की दीवार ढाहने को देश में समान हर नीति होनी चाहिए।
जी।
अनाचार दुराचार भ्रष्टाचार खात्मे को संस्कार युक्त हर रीति होनी चाहिए।
बहुत बढ़िया।
वाह।
और दूसरों को त्याग दया धर्म की हो सीख देना, स्वयं की भी सदा इनमें प्रीति होनी चाहिए।
वाह।
और हिंद की जो आन बान शान का हो प्रश्न वहाँ, राजनीति नहीं राष्ट्रनीति होनी चाहिए।
बिल्कुल।
क्या बात है।
बहुत अच्छे।
वाह वाह।
वाह बहुत सुंदर।
राजनीति नहीं राष्ट्रनीति होनी चाहिए।
वाह। राजनीति होनी चाहिए।
तो आज एक राष्ट्रनीति की जरूरत है। राजनीति बहुत हो चुकी और उस राजनीति के चक्कर में हमने बहुत कुछ खोया है।
खोया है।
और फिर चार पंक्तियों में एक प्रश्न खड़ा करता हूं मैं कि चाणक्य की कूटनीति आज कहां खो गई है, गुप्त काल वाला अवशेष कहां खो गया।
बहुत सुंदर।
वाह
हम्म।
वो चाणक्य की कूटनीति जिसमें राष्ट्र सर्वोपरि था, आज उसका स्थान राजनीति ने ले लिया जिसमें मैं सर्वोपरि हो गया, स्वार्थ सर्वोपरि हो गया।
बिल्कुल। बहुत बढ़िया।
कि चाणक्य की कूटनीति आज कहां खो गई है, गुप्त काल वाला अवशेष कहां खो गया, और वाल्मीकि तुलसी के राम कहां खो गए हैं, गीता वाला कृष्ण उपदेश कहां खो गया, और नेताजी सुभाष वाली फौज कहां खो गई है, बलिदानियों का क्रांतिवेश कहां खो गया, और त्याग तप दया धर्म का जो पाठ पढ़ता था, ऐसा अनुपम हिंद देश कहां खो गया।
हम्म। क्या बात है। हम्म। क्या बात है भैया, वाह वाह
वाह
ये ऐसा अनुपम हिंद देश क्यों खो गया है?
सत्यार्थी,
ऐसे लोगों के कारण, ऐसे राक्षसों के कारण जो ऐसे जहरीले बयान देते फिर रहे हैं। उस देश को पुनर्स्थापित करना है तो फिर चार पंक्तियां मुझे अपनी याद आती है कि ढूंढता हूं पृथ्वीराज वाला वो अचूक तीर, झांसी की रानी की तलवार ढूंढता हूं मैं।
बहुत जी। हम्म। हम्म।
वाह
ढूंढता हूं पृथ्वीराज वाला वो अचूक तीर, झांसी की रा-, रानी की तलवार ढूंढता हूं मैं, और आत्मसम्मान ढूंढता हूं वो प्रताप वाला, चंद्रगुप्त मौर्य वाला वार ढूंढता हूं मैं।
क्या बात है।
और शत्रुओं की नाक में नकेल कस डाले ऐसा, शिवाजी का गुरिल्ला प्रहार ढूंढता हूं मैं।
हम्म।
और जिसे देख कर शत्रुओं के होश उड़ते हो, शेखर भगत अवतार ढूंढता हूं मैं।
वाह
क्या बात है।
आज फिर उस चंद्रशेखर और भगत सिंह की आवश्यकता है जो हिंद के ऐसे दुश्मनों का, ऐसे गद्दारों का खात्मा कर सके।
बिल्कुल।
और चार पंक्तियां चलते चलते मैं देता हूं
हम्म।
स्वागत भी है।
सारे हिंद के दुश्मनों के नाम कि हिंद में जो खेलते हैं हिंसा का घिनौना खेल, उन आतताइयों को जड़ से मिटाना है।
हम्म।
और जस हिंद में जो खेलते हैं हिंसा का घिनौना खेल, उन आतताइयों को जड़ से मिटाना है।
बिल्कुल जड़ से, यस।
जैश लश्कर तालिबान या मुजाहिदीन, सब राक्षसों को हिंद भूमि से भगाना है।
हम्म।
और शांति क्षमा वाले वस्त्र को उतार कर वीर बाकुरों को शत्रुओं के रक्त से नहाना है। और लातों के भूतों को बातों से नहीं मनाया जाता, यह खुलेआम सरकार को बताना है,
वाह
क्या बात है।
यह खुलेआम सरकार को बताना है।
वाह, बिल्कुल बिल्कुल, मैं आपसे सौ प्रतिशत सहमत हूं कि ये लातों के भूत है, ये बातों से नहीं मानेंगे, लेकिन इसकी बातें हम इसलिए दिखा रहे हैं कि हिंदुस्तान जागना चाहिए, उसको पता होना चाहिए कि उसके दुश्मन क्या बोल सकते हैं, उसके साथ क्या हो सकता है।
आता सुनो।
हालांकि अब हिंदुस्तान को दुनिया के तरफ देखकर, इंटरनेट पर, YouTube पर आने वाले खबरों को देखकर, दुनिया के मीडिया को देखकर ये पता है कि आईएसआई अगर सत्ता में आती है, सत्ता में आने के लिए क्या करती है और सत्ता में आने के बाद क्या करती है? तालिबान जैसी सत्ता अगर आती है तो वहाँ पर महिलाओं के क्या हाल होते हैं? अगर तालिबान जैसी सत्ता आती है तो वहाँ के टीवी चैनल तो छोड़िए, रेडियो भी बंद हो जाते हैं, वहाँ के स्कूल बंद हो जाते हैं, वहाँ की तमाम वो अभिव्यक्ति की आज़ादी छीनी जाती है जो हिंदुस्तान लगातार लाखों सालों से जीता आया है। यहाँ पर राजा के खिलाफ भी सवाल उठाने की आज़ादी है, लेकिन ये तो उस हिंदुस्तान के खिलाफ ही सवाल उठा रहा है, हिंदुस्तान को ही चैलेंज दे रहा है। ऐसे व्यक्ति के खिलाफ चुनाव आयोग में कंप्लेंट करने के लिए हम आह्वान कर रहे हैं। स्क्रीन पर उसके नंबर भी चला रहे हैं, साथ साथ में कुछ सामाजिक संगठन और राजनीतिक दलों को भी इसके खिलाफ चुनाव आयोग में जाके कंप्लेंट करने के लिए हमने कहा। तो आज Hindu महासभा ने चुनाव आयोग में कंप्लेंट किया है। उनकी ये बाइट और कुछ विजुअल हम आपको दिखाते हैं।
आज हमने निर्वाचन आयोग को ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन यानी ए I am I am के खिलाफ अखिल Bharat Hindu महासभा की तरफ से आज हमने मांग की है कि इसको प्रतिबंधित किया जाए और इनके नेताओं पर कानूनी कार्रवाई की जाए। इन्होंने हमारी Hindu और सनाती, सनातनी धार्मिक मान्यताओं को आहत किया है और इस राष्ट्र को बांटने की कोशिश की है। हमने मांग की है कि इस पर प्रतिबंध लगाकर भविष्य में चुनाव लड़ने पर भी प्रतिबंध लगाया जाए और इन पर मुकदमा चलाकर इनको राष्ट्रद्रोह के केस में जेल में बंद किया जाए।
ये प्रतिक्रिया दी है हम अन्य दलों को भी, देश के तमाम राष्ट्रवादी दलों को, देश प्रेमी दलों को अपने अपनी जगह पर चुनाव आयोग को अप्रोच करने के लिए कहते हैं। अगर आप एक व्यक्ति भी है तो भी आप कंप्लेंट कर सकते हैं। हम स्क्रीन पर उस ऐड को भी लगातार दिन भर चला रहे हैं। यहाँ पर भी मैं चलाने के लिए कहूँगा जिसमें चुनाव आयोग का नंबर है और चुनाव आयोग के ईमेल आईडी भी दिए हुए हैं, जो चुनाव आयोग के सबसे बड़े पदाधिकारी है उनका भी ईमेल आईडी हमने दिया है। हम आपके सामने वो ऐड भी चलाएंगे, बीच बीच में वो नंबर भी आपके सामने दिखाएंगे, उसके जिस नंबर पर एक देश का आम आदमी फ़ोन करके अपनी बात कह सकता है। आप सोशल मीडिया में इसकी प्रतिक्रिया दे सकते हैं, आप अपने गली चौराहे पर इसकी प्रतिक्रिया दे सकते हैं। सारे प्रकार के संवैधानिक अधिकार आपको जो Bharat का संविधान देता है वो इसके खिलाफ उपयोग में लाने के लिए हम आपको कहेंगे। आप जो भी प्रतिक्रिया देंगे उसको हम तक भेजिए, हम उसको स्क्रीन पर दिखाएंगे, चैनल पर दिखाएंगे। हमारा Facebook पेज SudarshanNews पर भी दिखाएंगे। मैं सारे कवियों को ये भी बताना चाहूँगा कि Owaisi के मदद में लगता है अब पाकिस्तान शायद आगे आ गया है, क्योंकि सुदर्शन के सारे जितने भी साइबर आइडेंटिटी है उस पर पाकिस्तान ने हमला बोलना शुरू किया है और हमारी वेबसाइट, हमारे सोशल मीडिया के पेजेस, हमारे Twitter अकाउंट, इस पर पिछले जो कई हमले हुए उनमें से 100 हमलों में 70 हमले पाकिस्तानी आईपी एड्रेस से हुए हैं, जो हमारे साइट पर हैक करने की कोशिश की गई, लेकिन हमारे आईटी के जो रक्षक है वो कुछ इनको करने नहीं दिया। हालाँकि मेरा व्यक्तिगत जो निजी Facebook अकाउंट है उसको ज़रूर हैक किया गया, लेकिन हमने तुरंत उसको ब्लॉक करके इस पर गलत कंटेंट इनको डालने से रोका है। अभी भी अकाउंट बंद है। इसका मतलब इन्होंने हम पर साइबर हमले शुरू किए हैं। ऐसे दुष्कृत्य करने के लिए पाकिस्तान इसको साथ देता है। इसका मतलब पाकिस्तान का कुछ तो फायदा ये करता होगा, इसका मतलब पाकिस्तान का कुछ तो हित इसके बातों से सत्ता होगा, और इसका मतलब हम जो कर रहे हैं, जो दिखा रहे हैं, इससे पाकिस्तान का कुछ ना कुछ नुकसान जरूर होता होगा। पाकिस्तान के लिए यहाँ पर हरियाली भरी जमीन तैयार करने का काम करने वाले तमाम संगठन यहाँ पर चल रहे हैं। कभी मुशायरे के नाम पर, कभी कविताओं के नाम पर, कभी पत्रकारिता के नाम पर, कभी धार्मिक कार्यक्रमों के नाम पर, तो कभी इसके जैसे राजनीतिक भाषणों के नाम पर ऐसी गंदगी फैलाते हैं जो इस देश में तालिबान और आईएसआईएस आने के लिए यहाँ पर फसल बनाने के लिए जमीन तैयार कर रहे हैं। इन भाषणों को इतने आसानी से, इतने लाइटली और केवल राजनीतिक प्रत्यारोप आरोपों में ना लेना, इसको गंभीरता के साथ लेना, क्योंकि इस देश का विभाजन होने के पहले जीना ने जब भी इस देश में माहौल बनाने के लिए जो जो किया था वो सब कुछ Owaisi बंधु आज Bharat में कर रहे। तब जीना को विरोध करने के लिए कोई चैनल नहीं होगा, लेकिन आज हम हैं, आप हैं, इस पीढ़ी में जीने वाले सारे लोग हैं। कुछ करिए। स्क्रीन पर जो नंबर चल रहा है ये चुनाव आयोग के नंबर है, ऑफिशियल टाइम में इस पे कॉल करिए। ये जो संपत है, वीएस संपत, उनका ईमेल आईडी चल रहा है। इस देश के लाखों करोड़ों लोगों के ईमेल इनके पास जाने चाहिए, फोन इनके पास जाने चाहिए। कोई राजनीतिक दल अपने स्वार्थ के लिए भले ही चुप बैठा हो, हिंदुस्तान बोल रहा है, बेखौफ होकर बोल रहा है, बिंदास होकर बोल रहा है, ये संदेश जाना चाहिए। इसलिए इस नंबरों पर भी आप फोन करिए। मैं दोबारा एक बार अमित शर्मा के पास चलूंगा, उसके बाद हम मानवीर जी के पास आएंगे। अमित,
यहाँ पर भाई साहब जो इसकी वीडियो में देखा गया, इसने राम पे कटाक्ष किया, Hindu संस्कृति पे कटाक्ष किया।
हम्म। हम्म।
मैं इस व्यक्ति को, इसका नाम आप, आप इसका जो नाम लेते हो अकबरुद्दीन Owaisi, इसका नाम अकबरुद्दीन Owaisi के लिए बुद्धिहीन Owaisi लिया जाना चाहिए।
हम्म।
मैं आपको बता देना चाहूँ तो इस
क्या बात है,
लेकिन लेकिन मैं मैं थोड़ी दुरुस्ती करता हूं। मैं हर पैनल में जो भी कोई आया और उसने इसको पागल, मूर्ख या बुद्धिहीन कहा तो मैंने उसको रोका है, इसलिए क्योंकि ये बुद्धिहीन नहीं है, बल्कि ये शातिर बुद्धि वाला है
अच्छा।
शातिर वाला।
और ये बड़े शातिरता के साथ अपने कुतर्कों को लोगों के मन में उतार रहा है। ये बुद्धिहीन है ऐसा मत समझिए, ये जो अतिरिक्त बुद्धि लेकर आया है ये इस देश के खिलाफ उपयोग में ला रहा है।
अच्छा बिल्कुल हाँ तो इस व्यक्ति को मैं बताना चाहता हूँ कि Hindu क्या है, हिंदुत्व क्या है और भगवा क्या है। तो यहाँ से अपने पंक्ति शुरू करता हूँ कि जब जब आहत हुई ये धरती देव मुनियों ने बचाई थी, ब्रह्मा विष्णु शंकर सबने लीला अपनी रचाई थी, और भागीरथ ने की विनती जब माँ गंगा धरती पर आई थी, डुबाना दे गंगा धरती को संकट जटा फैलाई थी। और समंदर मंथन जब हुआ अमृत दिया था भगवान ने, इस धरती की रक्षा हेतु जहर पिया था भगवान ने, इंसान बने हैं अपने भगवान मानव धर्म निभाया है, हमारी सभ्यता संस्कृति को दुनिया ने शीश नवाया है।
बहुत सुंदर। क्या बात
और भगवा वस्त्र किए धारण साधु भगवान हमारे हैं, धर्म के ये सच्चे रक्षक अंबर के चमकते तारे हैं, शक्ति इतनी है इनमें ये सब वीरान बना सकते हैं, पल भर में ये दुनिया को भी रेगिस्तान बना सकते हैं।
क्या बात है।
और आज विदेशी आते हैं आकर Hindu बन जाते हैं। हमारे यहाँ पे एक सुरेश जी एक महाकुंभ लगा, उसमें 25 करोड़ लोग आए। उन 25 करोड़ लोगों में से 18 लाख लोग विदेशी थे और उन 18 लाख विदेशी लोगों में से साढ़े चौदह हजार लोगों ने Hindu धर्म अपनाया, जिनमें कि बहुत बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी फोर्ड कंपनी के मालिक के लड़के ने जब Hindu धर्म अपनाया और उसका Hindu नाम रामदास रखा गया, तब जाकर मैंने पंक्ति लिखी कि आज विदेशी आते हैं आकर Hindu बन जाते हैं, राम राम जपते सारे सब भक्ति में रम जाते हैं, कठोर तपस्या क्या होती है साधु सा तप कर देखो, शांति कितनी मिलती है तुम ओम नाम जप कर देखो, और धरा ये जिस पर घूम रही, धराई जिस पर घूम रही हम उसी केंद्र के बिंदु हैं, गर्व से कहो हम Hindu हैं, हम Hindu हैं, हम Hindu हैं।
क्या बात है।
वाह।
वाह।
कि धराई जिस पर घूम रही हम उसी केंद्र के बिंदु हैं, गर्व से कहो हम Hindu हैं, हम Hindu हैं, हम Hindu हैं, और हम ही सबसे आगे थे, सब कुछ इतिहास बता देगा। आज इतिहास उठाकर देखो, इस्लामिक कैलेंडर के अनुसार कल से शुरू हुआ है, वो 1436 में आए हैं। इंग्लिश कैलेंडर के अनुसार आज हम 2014 में हैं, लेकिन Hindu विक्रम संवत की बात करें तो आज हम 2071 में हैं और 2072 में पहुँचने की तैयारी कर रहे हैं।
बहुत सुंदर।
कि हम ही सबसे आगे थे, सब कुछ इतिहास बता देगा, जमी बता देगी किससे सारा आकाश बता देगा। दुनिया मांस जब खाती थी हम फसल उगाया करते थे, लोग घूमते थे नंगे हम बदन छुपाया करते थे, जब दुनिया वाले किसी पेड़ के नीचे सो जाया करते थे, उसी समय पे हम ही थे जो घर को बनाया करते थे।
क्या बात है। बहुत सुंदर।
और सत्य अहिंसा, और सत्य अहिंसा और धर्म का हमने सबक सिखाया है, अपनी ताकत का लोहा इस दुनिया से मनवाया है। मुगलों से न मिटे Hindu अंग्रेज हार कर चले गए, सिकंदर जैसे बलशाली भी मन को मारकर चले गए।
क्या बात है।
इस दुनिया में जिसने भी Hindu को मिटाना चाहा है, खुद ही चला गया दुनिया से, Hindu मिट ना पाया है। शीश झुकाकर जो आया सबका सत्कार किया हमने, दुश्मन की भी भूल के बातें सबको प्यार किया हमने। वो भी हम मिट जाएँगे जो देश को तोड़ा करते हैं, वो भी हम मिट जाएँगे जो देश को तोड़ा करते हैं।
क्या बात है।
भगवा जैसे शब्द को भी आतंक से जोड़ा करते हैं,
क्या बात है।
वाह।
बहुत सुंदर।
वो भी हम मिट जाएँगे जो देश को तोड़ा करते हैं।
बहुत सुंदर।
भगवा जैसे शब्द को भी आतंक से जोड़ा करते हैं। अपने साधु संतों का मान और सम्मान है भगवा। अब अगले बंद में बताता हूं भगवा क्या है। भगवा कोई आतंकवाद का रंग नहीं है, क्योंकि अगर भगवाधारी आतंकवादी होता तो दुनिया में सिर्फ भगवाधारी होता और कोई नहीं होता।
क्या बात है। वाह, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया।
वाह।
कि अपने साधु संतों का मान और सम्मान है भगवा। प्राणों से जो प्यारा तिरंगा उस झंडे की शान है भगवा। चंदा जब जब आता है रंग भगवा का लाता है, सूरज के अंदर देखो तो भगवा ही लहराता है। भगवा अपना जीवन है, भगवा अपनी पहचान है। अमेरिका जैसे देशों में भी भगवा का गुणगान है।
भगवान का गुणगान है।
भगवा का सम्मान ही पूरे देश का सम्मान है। भगवा से ही Hindu है, भगवा से हिंदुस्तान है। भगवा से ही Hindu है, भगवा से हिंदुस्तान है।
क्या बात है।
श्री राम के तन पर था जो उसको भगवा कहते हैं। भगवान राम पे कटाक्ष करता है एक दो कौड़ी का विधायक कि श्री राम के तन पर था जो उसको भगवा कहते हैं। देवमुनि नारायण सारे सब भगवा में रहते हैं। रंग दे बसंती चोला के वीरों ने देश बचाया है। ओढ़ के भगवा विवेकानंद ने दुनिया में ज्ञान बहाया है। महापुरुष और बड़े महात्मा भगवा लहरा कर चले गए, गुरु तेग बहादुर भगवा खातिर शीश कटा कर चले गए।
वाह।
और आँखों में जो पाल रखा है सपना ही रह जाएगा।
क्या बात है। हम्म।
आज Owaisi कहता है हम हिंदुत्व को मिटा देंगे, Hindu को मिटा देंगे। मैंने पहले भी कहा था मिटता वो है जो पैदा होता है। हम ना पैदा हैं, हमने जन्म नहीं लिया, जन्म जो लेता है मरण उसका होता है। कि आँखों में जो पाल रखा है सपना ही रह जाएगा। कितनी भी कोशिश कर लो पर भगवा मिट ना पाएगा। जलते दीपक में भगवा है, कब तक उसे बुझाओगे? और भगवा मिटाने वालों कैसे सूरज चाँद मिटाओगे?
क्या बात है।
हम्म।
कि भगवा मिटाने वालों कैसे सूरज चाँद मिटाओगे? और सद्भाव प्रेम से जीने की सलाह आज भी देते हैं। इंसान बने हर कोई दुनिया में, बात यही हम कहते हैं। अपना झगड़ा नहीं रहा कभी मस्जिद चर्च मजारों से, अपना झगड़ा नहीं रहा कभी मस्जिद चर्च मजारों से, पर जंग हमेशा छिड़ी रहेगी घर बैठे गद्दारों से।
बैठे गद्दारों
बिल्कुल
जय हिंद, जय Bharat.
क्या बात है। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत अच्छे।
बिल्कुल, वाह, बहुत अच्छी तरीके से। काश वो ऐसी इसको समझ पाता, लेकिन वो नहीं समझेगा, क्योंकि ये सब कुछ समझते हुए भी इसके आगे उसका स्वार्थ है ऐसा लगता है, और इसीलिए इस मुहिम के बाद शरण आने के लिए अब तक वो तैयार नहीं है। ऐसे तमाम इस देश में हुए जो शरण आते तो शायद बच जाते, लेकिन शरण नहीं आए, इसलिए नेस्त नाबूद हो गए। और ये भी नेस्त नाबूद होने की दिशा में है, क्योंकि बात हिंदुस्तान के खिलाफ कही है, संविधान के खिलाफ कही है, धर्म के खिलाफ कही है, संस्कारों के खिलाफ कही है और सहिष्णुता के खिलाफ कही है। यही सहिष्णुता अगर खत्म हो जाएगी तो Owaisi तो क्या उसके वंशज नहीं रहेंगे। लेकिन हम उन असंवैधानिक बातों को कहते नहीं, क्योंकि हमें अपना इतिहास और संस्कार ऐसे सिखाते नहीं। हम चलते हैं मनवीर जी के पास।
जी सुरेश भाई जी, मैं एक बात ज़रूर कहना चाहता हूँ। Isalam के ही एक बड़े शायर हुए अल्लामा इकबाल, उन्होंने हिंदुस्तान के बारे में कहा था कि यूनान, मिस्र, रोमा सब मिट गए जहाँ से, बाकी मगर है अब तक नामो निशां हमारा।
हम्म हम्म।
कुछ बात है कि हस्ती मिटती नहीं हमारी, सदियों रहा है दुश्मन दौरे जहाँ हमारा। तो ये तो आते जाते रहे हैं, लेकिन मैं एक छंद जरूर पढ़ना चाहता हूँ और ख़ास तौर पर Owaisi बंधु के लिए, और उनसे यह कहना चाहता हूं कि महसूस करिए और समझने की कोशिश भी करिए।
कि सामने खुदा के पहुंचोगे क्या जवाब दोगे? कोई नेक काम कर लेते जिंदगानी में। सामने प्रभु के पहुंचोगे क्या जवाब दोगे? कोई नेक काम कर लेते जिंदगानी में। सामने खुदा के पहुंचोगे क्या जवाब दोगे? कोई नेक काम कर लेते जिंदगानी में। खलनायकी का किरदार ही निभाते रहे, खुश हो सदैव रक्त रंजित कहानी में। आपस में भारती के लाड़ले भिड़ाए खूब, कमी नहीं छोड़ी आपने भी मनमानी में। रहते यहाँ पे इसको ही तोड़ने की बात, शर्म हो तो डूब मरो चुल्लू भर पानी में।
वाह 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 मनवीर भैया वाह।
वाह बढ़िया।
रहते यहाँ पे इसको ही तोड़ने की बात, शर्म हो तो डूब मरो चुल्लू भर पानी में। और मैं अपने तमाम देवी देवताओं को, जिनके चित्र अगर आप देखेंगे तो हथियार लिए हुए हैं, मैं कहता हूं कि सेक्युलर होना बुरा नहीं है, धर्मनिरपेक्ष होना बुरा नहीं है, लेकिन उसका अतिरेक बुरा होता है, अति सब जगह बुरी होती है। मैं केवल पूरे देश से, राजनीति से, कानून से, सबसे एक ही बात कहना चाहता हूं कि अंतर तक दहते आए हैं। हमें आजादी के सड़सठ वर्ष बाद यह भाषा सुनने को मिलेगी कि अंतर तक दहते आए हैं, लाभा से बहते आए हैं, अनुयायी बने अहिंसा के, हम क्या क्या सहते आए हैं। अनुयायी बने अहिंसा के, हम क्या क्या सहते आए हैं। यदि शालीन नहीं बनते ना ही आतंक सहा होता, यदि शालीन नहीं बनते ना ही आतंक सहा होता, तो निश्चित ही Bharat का नक्शा कुछ और रहा होता।
क्या बात है वाह।
तो निश्चित ही Bharat का नक्शा कुछ और रहा होता। अंतर तक दहते आए हैं। प्रश्न ये उठता है, लोग कहते हैं हमारी आयु ऐसी है कि हमें प्रेम करना चाहिए, पर प्रश्न यह भी है कि आखिर क्या वो परिस्थितियां, स्थितियां वैसी हैं? मैं एक छंद निवेदन करना चाहता हूं कि हमें आग की बात करनी क्यों पड़ती है कि चाहते कि बने ईश सत्ता के ये मठाधीश, इनके चरित्र पे जो दाग देखते नहीं। और Owaisi की भाषा जो है कि चाहते कि बने ईश सत्ता के ये मठाधीश, इनके चरित्र पे जो दाग देखते नहीं, जिनके सुनाने से हो हाहाकार हर ओर, स्वर साधना में ऐसे राग देखते नहीं। अपने ही घर को जो खाक करने पे तुला, घर का अगर वो चिराग देखते नहीं। हम भी तो मीत फिर प्रीत के पुजारी होते, आप किसी लेखनी में आग देखते नहीं। हम भी तो मीत फिर प्रीत के पुजारी होते, आप किसी लेखनी में आग देखते नहीं। राष्ट्रभक्ति की ज्वाला में यदि इनका स्वार्थ दहा होता, राष्ट्रभक्ति की ज्वाला में यदि इनका स्वार्थ दहा होता, तो निश्चित ही Bharat का नक्शा कुछ और रहा होता।
बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया
क्या बात है भैया वाह वाह।
अंतर तक दहते आए हैं।
बहुत।
और मैं कहता हूं कहीं ना कहीं वो तमाम तथाकथित जो राजनेता हैं, जो सेक्युलर अपने आप को मानते हैं, और वो जनता भी जो ऐसे बदतमीज अभद्र लोगों को चुनकर ले आती है, चाहे वो विधायक बना हुआ हो, चाहे वो सांसद बना हुआ हो।
हम्म।
मैं केवल इतना सा उस जनता से कहना चाहता हूं कि किसी अंधे को जो यदि रेबड़ियां सौंप दोगे,
स्वागत। हम्म।
हम्म।
अपनों में बांटने की आदत न जाएगी।
हम्म।
किसी अंधे को जो यदि रेबड़ियां सौंप दोगे, अपनों में बांटने की आदत न जाएगी। जिसने कभी भी शास्त्र ज्ञान प्राप्त न किया हो, बकवास छांटने की आदत न जाएगी।
बिल्कुल।
बढ़िया।
बचपन से ही झूठ बोलना जो सीखा, हर बात से ही नाटने की आदत न जाएगी।
हम्म।
हम्म।
कितने ही भोग आप कुत्तों को लगाएं, किंतु जूठन को चाटने की
वाह।
चाटने की आदत ना जाए।
आदत न जाएगी।
बहुत सुंदर वाह
क्या बात है क्या बात है बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया
कितने ही भोग आप कुत्तों
बहुत सुंदर।
बहुत बढ़िया मधुर भाई।
को लगाएं, किंतु जूठन को चाटने की आदत न जाएगी। स्वार्थ सिद्ध ठुकरा कर हमने भी यदि सत्य कहा होता।
हम्म
और यहां बोल रहे हैं, एक शेर भी सुन ले कि सच कहने की हिम्मत रखते हैं हम, दुनियादारी की कला नहीं रखते।
हम्म।
वाह।
आवाज तल्ख है, तीखी है तो है, हम दो स्वर वाला गला नहीं रखते।
वाह
क्या
क्या बात है
वाह।
बात है क्या बात बहुत बढ़िया।
बहुत सुंदर वाह वाह मनीष भाई।
कि तो निश्चित ही Bharat का नक्शा कुछ और रहा होता, अंतर तक दहते आए हैं। और आदरणीय चौहान जी, मैं ये बताना चाहता हूं कि करना क्या पड़ेगा, और अंततः यही करना पड़ेगा, ये मैं निश्चित कहना चाहता हूं राजनीति से भी और सारी जनता से, कि धोखा कहीं दे न जाए धारहीन हथियार, जितना हो शीघ्र उसे धार देनी चाहिए।
हम्म। वाह।
धोखा कहीं दे न जाए धारहीन हथियार, जितना हो शीघ्र उसे धार देनी चाहिए। बार बार झगड़े को आतुर हो कोई उसे करने लड़ाई यार पार देनी चाहिए।
क्या बात है।
बार बार झगड़े को आतुर हो कोई उसे करने लड़ाई यार पार देनी चाहिए। कोई कार्यकर्ता समय यदि बैल कहीं नखरे दिखाए पैनी यार देनी चाहिए।
हम्म। क्या बात है।
झूठ ना कहावत जरा भी ये बुजुर्गों की, पागल हो श्वान गोली मार देनी चाहिए।
वाह।
पागल हो शान
क्या बात है।
कि झूठ ना कहावत जरा भी ये बुजुर्गों की, पागल हो श्वान गोली मार देनी चाहिए।
बढ़िया।
जाफर जयचंदों के बदहित हमने शस्त्र गहा होता, जाफर जयचंदों के बदहित हमने शस्त्र गहा होता, तो निश्चित ही Bharat का नक्शा कुछ और रहा होता,
हाँ
क्या बात है
क्या बात है बहुत सुंदर बहुत
अंतर तक
वाह।
सुंदर।
दहते आए हैं।
बहुत
बढ़िया बढ़िया
बहुत सुंदर वाह मनीष भाई
वाह।
बढ़िया।
सुंदर बहुत सुंदर बहुत
वाह वाह बहुत सुंदर।
बहुत अच्छी बात यहाँ पर कवियों ने कही है और हमारी ये Bharat की संस्कृति है, संस्कार है कि हम तुझ जैसे कमीने शब्दों को भी विभिन्न प्रकार के प्रतिभाओं से जवाब देते हैं। हिंदुस्तान जिस भाषा में समझना चाहता है उन सारी भाषा में समझाने का प्रयास करेंगे, लेकिन तेरे खिलाफ, तेरे जैसे प्रवृत्ति के खिलाफ हम हिंदुस्तान को जगा कर छोड़ेंगे। हम वो सब कुछ करेंगे। यहाँ पर वकील लाए, पत्रकार लाए, कवि लाए, हम शहीद जवानों के वीर पत्नियों को लाएँगे, वीर माता पिताओं को लाएँगे, हम यहाँ पर उस सीमा पर लड़ने वाले जवानों को लाएँगे, पुलिस की ड्यूटी करते हुए अपने हाथ पैर गंवाने वाले उन वीरों को लाएँगे। हम यहाँ पर समाज के उस हर तबके को लाएँगे और बताएँगे कि इसके भाषणों से उसके मन को कितना छलनी किया है। समाज का हर क्षेत्र बोल सकता है, ये हिंदुस्तान को दिखाना है और इसलिए ये सारा प्रपंच रोज हम आपके सामने लेकर आए हैं। तीन दिन हम आपके सामने बिंदास और बचे हुए दिनों में हम आपके साथ ऐसा पैनल लेकर आएँगे। फिर दोहराता हूं, तब तक जब तक इसके पार्टी के खिलाफ और इसके खिलाफ कार्रवाई नहीं होती। आज के लिए इतना ही। जय हिंद।